दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि अगर आप भी अपनी मोटी तोन से परेशान है और इससे जल से जल छुटकारा पाना चाते हैं तो आपको जिम जाने की कोई जुरुट नहीं है बता ही आप इन पांच चीजों को खाकर भी अपनी तोन को कम कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो जानते हैं वो कौन सी चीजे दोस्तो मुटापाच हर पांच में से तीन सक्ष के लिए मुसीबत का कारण बना हुआ है यह फीगर तो खराब करता ही है साथ ही में यह अन्य कई खतरनाक बीमारियों को भी नियोता देता है बढ़ते वज़न को सही समय पर कंट्रोल करना बहुत जुरूरी है क्योंकि वज़न कम होगा तब ही आप लंबी हुबर तक हेल्दी रह पाएंगे वज़न को कम करने के लिए लोग एक्सेसाइज और जिम में पसीना बहाने को ही बेतर विकल्प मानते है लेकिन कुछ लोगों के पास इतना समय नहीं है कि वह जिम में जा सके या कुछ लोग हेल्थ प्रोब्लम के चलते जिम में लंबा समय तक एक्सेसाइज नहीं कर पाते ऐसे लोगों के लिए हम गजब के टिप्स लाएंगे बस आपको अपनी टाइट सही करनी है चलिए दोस्तो आज हम बताते हैं कि जिम ना जाने वाले लोग कैसे वज़न को तेजी से कम कर सकते हैं नमस्कार दोस्तो आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लाइफ एक्स पर हारदिक स्वागत है दोस्तो अगर आपने हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सकाइब नहीं किया है तो किरपय पहले ही से सब्सकाइब करें और हमारे चैनल पर एविलेवल बेल आइकन को एनेबल जूड़ करें ता कि हमारे आने वाली सबी वीडियो के बारे में आपको जानकारी मिलती रहें तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं बरपूर पानी पिएं दोस्तो सबसे पहले तो अपनी दिन चर्या में पानी को महत्तव दें खूब सारा पानी पिएं आप साधे पानी के साथ गुनगुने पानी में शहद, नीमबू पानी, फुदीना पानी का सेवन भी करें क्योंकि यह विशेले तत्वो को जल्दी बाहर निकालने में मददकार है जिससे बदन भी तेजी से कम होता है कम से कम 10 से 15 किलास पानी जरूर दिये हरी सबजियां खाए दोस्तो हरी सबजियों का सेवन करें इसमें विटामिन और मिनराज जैसे तत्व बरपूर होते हैं शरीर के लिए यह बहुत फाइदे मंद होते हैं क्योंकि पानी से बरपूर यह सबजियां तेजी से वजन गटाती है खीरे और पत्तागोबी का सेवन जूर करें क्योंकि इन दोनों चीजों से फैट तेजी से बर्न होता है दोस्तो अपनी डाइट में फल जूर शामिल करें रोजाना सुबे एक सेव जूर खाएं इसके साथ साथ तरबूज, पपीता, संत्रा आधी भी जूर शामिल करें लाल रंग की खटा करोंदा जिसे ग्रैन बेरी भी कहते हैं इसके जूस का सेवन करें क्योंकि इसके जूस में और्गैनिक एसिड काफी मात्रा में होता है जो डाइजस्टिव एंजाइम को बढ़ावा देता है यह एंजाइम खाने को पचाने में मदद करती है और इससे शरीर में जमा अतरिक्त वसा भी समाप्त होता है ओमेगा थरी फैटी असिड दोस्तों ओमेगा थरी फैटी असिड शरीर के लिए काफी लाबकारी होता है मासाहारी लोग इसे मच्छली के जरिये ले सकते हैं अगर आप वेजिटेरियन है तो नर्स खाएं जैसे अकरोड, बदाम, काजू, आदी इनमें बरपूर मात्रा में ओमेगा थरी फैटी असिड होता है सुबे सुबे खाएं कच्छा लसन दोस्तों रोजाना लसन की दो-तिन कलियां चबाना आपके लिए काफी फाइदे मन्द होता है इससे वजन तेजी से कम तो होता ही है साथ ही रक्त परवावी सही होता है और एसीडिटी की प्रिशानी भी नहीं होती तो चलिए दो तो जानते हैं कि आपको किन्चीजों का सेवन नहीं करना है जंक फूर्ड और मीठे से परहेज पेट की चर्बी कम करना चाते हैं तो फास्ट फूर्ड, जंक फूर्ड और मीठे को एकदम ना कह दे यही खाना तेजी से वजन को बढ़ाता है मसालेदार चीजों का सेवन भी कम करे मीठे पदार्थ शरीर पर अतरिक्त चर्बी जमा करते हैं जो शरीर के विबिन हिस्सों जैसे पेट और जांगों पर जमा हो जाती है और मोटापे का कारण बनती है दोस्तो इन टिप्स को लगातार हफता अपनाएं आपको खुद बखुद फरक दिखाई देगा तो दोस्तो यह था हमारा आज का टोपिक जिसमें हमने आपको बताया कि अगर आप जिम नहीं जा सकते तो इन पांच चीजों को खाएं और हफते में अपनी बड़ी हुई तोंद गटाएं उमीद करता हूँ आपको यह जानकारी पसंद आए अगर आपको यह वीडियो फाइदे मन लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से जूशे करें इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करके जादा लोगों तक इस जानकारी को पहुंचाएं लाइक और कमेंट करके अपना फीडबैक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सक्राइब करना मत बूलें कीप शेरिंग एंड कीप स्पोर्टिंग अग्स हम जल्दी मिलेंगे आपको एक और नई वीडियो के साथ थैंक्स फो वाचिंग